नमस्कार दोस्तों, संस्कृत अनुवाद आज हम देखने वाले हैं हिंदी से संस्कृत के अंदर अनुवाद कैसे किया जाता है। बहुत ही सिंपल टॉपिक है, लेकिन ऐसा टॉपिक है जब आपको संपूर्ण संस्कृत के टॉपिक आते हैं तभी आप इसको कर सकते हैं। लेकिन आज हम यहाँ पर देखेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक आपको याद करने हैं जिसके बाद आप अनुवाद टॉपिक है उसको आसानी से कर सकते हैं। तो आप अंत तक मेरे साथ बने रहें। आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। इसी के साथ अगर संपूर्ण संस्कृत व्याकरण ट्रिक के साथ आपने पढ़ ली है, नहीं पढ़ी है तो संस्कृत की प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें जाकर देख सकते हैं क्लासें, और इनकी पीडीएफ आपको Kuchaman Online Classes पर मिल जाएगी, जहां पर हर टॉपिक की ट्रिक के माध्यम से आपको पीडीएफ मिलेगी और उसके द्वारा आप आसानी से पढ़ सकते हैं। दोस्तों चलते हैं दोस्तों आज के वीडियो के अंदर। एक बार जल्दी से सभी साथी शेयर कर दें, नहीं लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक करें। सबसे पहले हम ये देखते हैं अनुवाद का अर्थ क्या होता है, अनुवाद होता है क्या, अनुवाद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, भाषा स्थानांतरण। मतलब जैसे कि हम संस्कृत में यहाँ पर अनुवाद पढ़ रहे हैं तो हिंदी की जो भाषा है उसको हम संस्कृत में कर रहे हैं, जो भाषा है उसका स्थानांतरण कर रहे हैं हम हिंदी से संस्कृत में, और इसी को क्या कहते हैं, अनुवाद कहते हैं। दोस्तों किसी एक भाषा को दूसरी भाषा में परिवर्तन करने की प्रक्रिया को अनुवाद कहा जाता है। अब सबसे बड़ी बात है कि आपको जब अनुवाद टॉपिक आप संस्कृत में पढ़ने जा रहे हैं तो ये चीजें आपको याद होनी चाहिए। कौन कौन सी, लकार पांच, वैसे तो दस लकार होते हैं लेकिन आपको पांचों लकार याद होने चाहिए। एक एक के बारे में हम इस वीडियो में विस्तृत अध्ययन करेंगे। काल, पुरुष, वचन, कारक, विभक्तियां, लिंग, विशेषण और सर्वनाम। ये चीजें जब तक आपको ये सोच के चलो कि याद नहीं है तो आप अनुवाद नहीं कर पाओगे। और इनको याद करने का तरीका क्या है वो आपको हर एक क्लास में मैंने ट्रिक के साथ समझाई है, तो वीडियो देख लें एक एक का, आपको आसानी से याद हो जाएगी। और आज भी हम एक एक चीज को यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कारक टॉपिक को कि कारक में आपको क्या याद करनी है। मित्रों जैसे ही कोई वाक्य आपके सामने आएगा, ध्यान से सुन लेना मित्रों, कोई भी वाक्य जब आपके सामने आएगा तो उसमें आप पहचानोगे कैसे कि कर्ता कौन सा है, कर्म कौन सा है, करण कौन सा है, संप्रदान कौन सा है। उसके लिए जो कारक के चिन्ह होते हैं ना, वो आपको याद होने चाहिए दोस्तों। जैसे अब बात यहाँ पे करें कि कर्ता के अंदर कौन सी विभक्ति का प्रयोग होगा, हमेशा प्रथमी प्रथमा विभक्ति का प्रयोग होगा और कर्ता की पहचान होगी कि कर्ता है उसके आगे ने लगा हुआ होगा, या कर्ता बहुत बार स्वतंत्र भी रहता है, इसके आगे चिन्ह नहीं लगा रहता है, सीधा भी आ सकता है। राम जाता है, अब यहां पर कर्ता कौन है, राम है, लेकिन ने नहीं लगा हुआ है ना, तो यह आपकी पहचान है दोस्तों। हिंदी की तरह ही संस्कृत में समझो, अंत में बनाना कैसे है वो आगे हम देखेंगे, एक बार समझो दोस्तों। कर्म, कर्म कारक है, इसके अंदर द्वितीय विभक्ति हमेशा प्रयुक्त होगी और चिन्ह होता है को दोस्तों इसका।
करण कारक है मित्रों, इसमें तृतीया विभक्ति प्रयुक्त होगी और से या के द्वारा इसके आगे मिलेगा। करण के आगे आपको से के द्वारा ये चीजें मिलेगी दोस्तों। बात करते हैं संप्रदान कारक की, तो संप्रदान कारक में चतुर्थी विभक्ति प्रयुक्त होगी। अब विभक्ति की बात कर रहे हैं तो विभक्ति का तो पता है ना आपको, शब्द रूप आपने पढ़े हैं तो वो, और के लिए या को इसका चिन्ह होता है दोस्तों। अपादान कारक, अपादान कारक में पंचमी विभक्ति होती है और इसका जो चिन्ह होता है वो से, और से होता है अलग होने के अर्थ में, किसी चीज से कोई अलग हो, जैसे पेड़ से पता अलग हो रहा है, हिमालय से गंगा अलग हो रही है, तो यहां पर क्या होगा, जो हिमालय है, पेड़ है, यहां के कौन सी विभक्ति आएगी, पंचमी विभक्ति और अपादान कारक से का यहाँ पे चिन्ह मिलेगा आपको। आगे देखिए दोस्तों, आगे है संबंध। संबंध कारक नहीं माना जाता है, लेकिन विभक्ति इसके अंदर षष्ठी आती है दोस्तों, और इसका चिन्ह होता है का, की, के, यानी कोई चीज का संबंध दर्शाया जाता है इसके अंदर। आगे है अधिकरण कारक। अधिकरण कारक में सप्तमी विभक्ति प्रयुक्त होती है और इसका चिन्ह होता है में, पर, पे, ये इसके चिन्ह होते हैं। संबोधन, संबोधन का याद रखना है, जहां पर भी आपको संबोधन सूचक मिले वहां पर हमेशा प्रथमा विभक्ति ही प्रयुक्त करनी है आपको, और चिन्ह होते हैं हे, अरे, रे, ये चीजें आपको मिलती है तो समझ जाना यहाँ पे कौन सा चिन्ह लगाना है आपको, प्रथमा विभक्ति लगानी है और ये चिन्ह आपको दिखाई देंगे। आगे देखिए दोस्तों, आगे नोट लगाकर कुछ लिखा गया, जिस चीज को देखिए, जिस शब्द के आगे जो चिन्ह लगा हो उसी के अनुसार विभक्ति का प्रयोग करते हैं। जैसे ने आ गया तो प्रथमा विभक्ति, को आ गया तो द्वितीय विभक्ति, से या के द्वारा आ गया तो तृतीय विभक्ति, के लिए आ गया तो चतुर्थी, से अलग होने के अर्थ में पंचमी, का की के मिल जाए तो षष्ठी, में पर मिल जाए तो सप्तमी, हे भो अरे रे, इसमें प्रथमा विभक्ति प्रयुक्त होती है। कैसे दोस्तों, दोस्तों उदाहरण से देखिए, राम ने, छोटा सा है, धीरे धीरे कदमों से हम बढ़ेंगे तभी आसानी से समझ में आएगा। यहाँ पे देखिए राम ने क्या लिखा हुआ है, राम ने, मतलब ने आगे आ रहा है तो राम क्या बन जाएगा, कर्ता बन जाएगा। कर्ता के अंदर कौन सी विभक्ति हम प्रयुक्त करेंगे, प्रथमा विभक्ति प्रयुक्त करेंगे। तो प्रथमा विभक्ति में राम का क्या बन जाएगा, राम है। आ गया ना समझ, समझ गए ना, कारक के अनुसार हम कर्ता को कैसे यूज कर रहे हैं। अब आगे देखते हैं पुरुषों को कि संस्कृत के अंदर पुरुष कौन से हैं। संस्कृत के अंदर तीन पुरुष होते हैं, लेकिन मित्रों इन पुरुषों को पहचाने कैसे कि प्रथम पुरुष है, मध्यम पुरुष है, उत्तम पुरुष है। तो देखिए प्रथम पुरुष, जिस व्यक्ति के विषय में बात कही जाए, जिस व्यक्ति के बारे में हम कुछ बोलते हैं उसी को प्रथम पुरुष में प्रयोग करते हैं। जैसे राम है, कह है, स है, समझिए दोस्तों। आगे देखिए मध्यम पुरुष, जिस व्यक्ति से बात की जाती है जिस व्यक्ति से, जैसे मध्यम पुरुष में हम यूज करते हैं ना, त्वम युवाम यूयम, तुम, तुम दोनों, तुम सब, ये मध्यम पुरुष में आते हैं ना। तो जिस व्यक्ति के बारे में हम तुम यानी किसी व्यक्ति के बारे में, जिस श्रोता के बारे में हम बात कर रहे हैं, वो मध्यम पुरुष में आएगा। याद रख लेना अच्छी तरह। प्रथम पुरुष में जिसके बारे में बात हम कर रहे हैं, जैसे वह, स तोते, वह, वे दोनों, वे सब, बात कर रहे हैं उनके बारे में, तो ये प्रथम पुरुष में आएंगे। आगे है उत्तम पुरुष। स्वयं के लिए उत्तम पुरुष का प्रयोग करते हैं। अगर आप खुद के लिए प्रयोग कर रहे हो तो उत्तम पुरुष का आपको प्रयोग करना है दोस्तों। अहम, आवाम, वयम, मैं, हम दोनों, हम सब, ये किसके लिए? हमारे लिए हो गया दोस्तों। तो पुरुष तीन होते हैं, प्रथम, मध्यम, उत्तम। आपको पता होना चाहिए, इनको पहचानना आपको जरूरी है दोस्तों। आगे चलते हैं पुरुष के बाद में दोस्तों, जो इनके पुरुष के रूप है वो देख लेते हैं दोस्तों। यहां पर देखिए, पुरुष एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। वचन भी आपका यहाँ पे क्लियर हो रहा है दोस्तों। वचन को ध्यान से देख लेना, संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। तो वचनों का तो आपको पता है, लेकिन ये कहां पर कैसे प्रयोग होते हैं वो देख लेना। जैसे प्रथम पुरुष के अंदर देखिए, स तो ते सा ते ता तत् ते तानी, वह, वे दोनों, वे सब। वह एक वचन के लिए आ गया, वे दोनों दो हो गए तो द्विवचन हो गया, और वे सब यानी बहुत सारे तो बहुवचन हो गया। ये आपके होगा पुल्लिंग, ये होगा स्त्रीलिंग और ये होगा नपुंसक लिंग के लिए प्रयुक्त दोस्तों। आ गया समझ में दोस्तों। इसी प्रकार हम बात करते हैं मध्यम पुरुष की। मध्यम पुरुष में देखिए, तवम युवाम यूयम, तुम, तुम दोनों, तुम सब। प्रथम पुरुष, सॉरी मध्यम पुरुष में ये एक वचन, ये द्विवचन और ये बहुवचन। अब उत्तम पुरुष में देखिए, अहम मैं, आवाम हम दोनों, वयम हम सब। ये हो गया एक वचन, ये हो गया द्विवचन और ये हो गया बहुवचन। ये चीजें हैं, बेसिक नॉलेज होता है दोस्तों, इनका बेसिक जानकारी आपको होनी जरूरी है, तभी आप है जो वाक्य को पढ़कर वहां पर पता कर सकते हो कि इसके अंदर हम कौन सी विभक्ति प्रयुक्त करें, इसके अंदर ये द्विवचन है, बहुवचन है, एक वचन है, कौन सा इसके अंदर हम पुरुष है वो है जो इसका अनुसार आप है जो वाक्य बना सकते हैं दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों, नोट लगाकर लिखा गया वो लिखा गया है वचनों के बारे में। तीन वचन होते हैं जो आप सभी को पता है। हिंदी की अगर हम बात करें तो दो ही वचन हम वहां पर मानते हैं, एक वचन और बहुवचन, जबकि संस्कृत में तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। एक वचन एक व्यक्ति या वस्तु का बोध कराए तो वहां पर एक वचन होगा, दो व्यक्ति या वस्तुओं का बोध कराए तो वहां पर द्विवचन होगा, और दो से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं का बोध कराए तो वहां पर क्या होगा दोस्तों, बहुवचन होगा। तो वचन तो शायद आप सभी को पता है, आसानी से आप पहचान भी इनको जाओगे।
लेकिन अब बात करते हैं लिंग की, और लिंग की मैंने शानदार वीडियो आपके सामने पहले भी बनाकर रख दी है, जो आप सभी ने बहुत अच्छा प्यार दिया, और जिन साथी ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो वो जरूर देख ले, क्योंकि लिंग पहचानना संस्कृत में बहुत कठिन काम है, उसको पहचानने की ट्रिक आपको बताइए। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं नॉर्मल कि लिंग होता क्या है। लिंग तीन प्रकार के होते हैं संस्कृत के अंदर, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग। पुल्लिंग जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराता है, जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराता है उसको पुल्लिंग कहते हैं। जैसे हम यहाँ पे बना सकते हैं कि राम, राम है जयपुरम गच्छति, राम है जयपुरम गच्छति, तो यहाँ पे राम है क्या है, राम क्या है, पुल्लिंग है दोस्तों। स्त्रीलिंग जो स्त्री जाति का बोध कराए, कैसे दोस्तों, गीता ग्रामम गच्छति, तो गीता क्या है दोस्तों, गीता क्या है, गीता एक स्त्रीलिंग है दोस्तों। अब दोस्तों यहां पे हो जाता कि वह जयपुर जाता है, वह जयपुर जाती है, तो वहां पर वह वह आ रहा है, तो यहां पे आप स लगाओगे या सा लगाओगे, ये कंफ्यूज हो जाता है, इसलिए आपको लिंग याद होना जरूरी है। बात करते हैं नपुंसक लिंग की। नपुंसक लिंग न तो स्त्री न पुरुष, यानी नपुंसकत्व का बोध कराते हैं, वो नपुंसक लिंग में आते हैं। जैसे दुग्ध यानी दूध मान सकते हैं, वन मान सकते हैं, फल, पुस्तक, ज्ञान, दधि, मधु, वस्त्रम, ये सभी क्या है, नपुंसक लिंग शब्द होते हैं दोस्तों। आगे शायद सभी को लिंग समझ में। आगे देखिए दोस्तों लकार के बारे में। मित्रों लकार की अगर हम बात करें तो संस्कृत के अंदर दस लकार होते हैं, लेकिन हमें सिर्फ पांच याद करने हैं। संस्कृत अनुवाद जो हम पढ़ रहे हैं उसके अंदर अगर आपको पांच लकार याद है तो आसानी से काम चल जाएगा आपका। लेकिन मित्रों अब बताइए कि लकार आपको याद क्यों करने, इसका मकसद यह है कि जो वाक्य होगा, जो वाक्य होगा वो वर्तमान काल में है, भूतकाल में है, भविष्यत काल में है, आज्ञार्थक काल में है या चाहिए के अर्थ के का संबंधित है, उसको पहचानने और उसका प्रयोग करने के लिए आपको लगा लकार है। और पांचों लकार, पांचों लकारों के जो रूप है वो आपको याद होने चाहिए। लकार रूप पांचों के आपको याद होने चाहिए दोस्तों। जैसे लट लकार होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, वर्तमान काल। अब वाक्य आएगा आपका वर्तमान काल का, वर्तमान काल का वाक्य आएगा तो वहां पर आप लट लकार के ही रूप प्रयोग करेंगे। जैसे सीता पुस्तक पढ़ती है, सीता पुस्तक पढ़ती है, तो यहां पे सीता पुस्तकम पठती, यहां पे आपने क्योंकि पढ़ती है वर्तमान में वो पढ़ रही है, लट लकार है यहाँ पे, तो लट लकार का पठती हमने यहाँ पे यूज किया है दोस्तों। हमने आगे देखिए लंग लकार, लंग लकार होता है भूतकाल। लंग लकार कौन सा होता है, भूतकाल। भूतकाल के अर्थ में आपको अगर वाक्य आपको लगता है कि इसमें कार्य है, जो क्रिया है वो भूतकाल में हो रही है, वहां पर आपको भूतकाल के लकार यूज करने। जैसे मैंने पाठ पढ़ा, अहम पाठम एपटम, तो एपटम यूज किया है मैंने यहाँ पे। एपटम क्यों? क्योंकि मैंने पाठ पढ़ लिया है पहले, तो एपटम यूज किया है, तो ये याद रखना है दोस्तों। तीसरा है हमारा लरिट लकार। लरिट लकार होता है हमारा भविष्यत काल। कौन सा होता है? भविष्यत काल। जैसे मोहन गांव जाएगा, भविष्य यानी भविष्य में जा रहा है ना मोहन, मोहन गांव जाएगा। मोहन है ग्रामम गमिष्यामि, गमिष्यति, मोहन है ग्राम गमिष्यति। तो यहाँ पे दोस्तों ये बताइए कि आपको पता चला ना लकार के अनुसार ही वाक्य चलता है। आगे देखिए लोट लकार जो आज्ञार्थक के काल में प्रयोग होता है। कैसे? देखिए दोस्तों, तुम घर जाओ, आपको बोल दिया तुम घर जाओ, वाक्य आया आपके सामने। अब आपको पता करना है कि तुम घर जाओ, यहाँ पे लकार कौन सा है, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे आज्ञा दी जा रही है कि तुम घर जाओ, आज्ञा तक काल है यहाँ पे, तो यहाँ पर आपको लकार कौन सा यूज करना है? लोट लकार, त्वम ग्रम गच्छ, समझे दोस्तों। और पांचवा हमारा लकार है विधिलिंग लकार, जो चाहिए के अर्थ में प्रयोग होता है। जैसे हम समझे उसे वहां जाना चाहिए, चाहिए वाक्य के अंत में चाहिए मिले तो वहां पर विधिलिंग लकार प्रयोग करना है। जैसे उसे वहां जाना चाहिए, सह तत्र गच्छेत, सह तत्र गच्छेत दोस्तों, ये हो गया दोस्तों। अब कुछ मैं आपको नियम बताने जा रहा हूं, वो आपको ध्यान रखने हैं दोस्तों। इन नियमों के अनुसार ही हमारा पूरा कार्य है वो चलेगा दोस्तों। आगे देखिए विशेष नियम है जो आपके सामने है। लकार का प्रयोग समय व काल के अनुसार होता है। समय या काल एक ही बात हो गई दोस्तों। अब वाक्य के अंदर आपको वर्तमान काल का दिया है तो आपको लट लकार का ही प्रयोग करना है। अगर वाक्य आपको भूतकाल का दिया है तो आपको लंग लकार का प्रयोग करना है। अगर वाक्य आपको भविष्यत काल का दिया है तो आपको लरिट लकार प्रयोग करना है। तो लकार का प्रयोग समय व काल के अनुसार होता है दोस्तों। दूसरी बात देखिए, यहां पे समझने का प्रयास कीजिए दोस्तों, जो चीज हमने पहले पढ़ ली है, स तो ते, त्वम युवाम युयम यूयम, अहम आवाम वयम, वही चीज है। अस्मद, अस्मद यानी अहम आवाम वयम शब्द, शब्द हो तो क्रिया उत्तम पुरुष की प्रयुक्त होगी। यहां पर जो क्रिया अगर आपको मिले अहम आवाम और वयम से संबंधित, मैं, हम दोनों, हम सब, ये चीजें अगर कहीं पर मिले तो जो क्रिया आप यूज करोगे ना वो उत्तम पुरुष की यूज करनी है दोस्तों। अगर कत-, जो करता है वो युष्मद, युष्मद मतलब दोस्तों तो हम युवाम यूयम, ये चीजें आपको मिलती है, तुम, तुम दोनों, तुम सब, ये चीजें मिलती है तो आपको क्रिया है वो मध्यम पुरुष की यूज करनी है दोस्तों। आगे है कर्ता अगर संज्ञा हो या तत् यानी स तो ते हो तो वहां पर आपको जो क्रिया है वो प्रथम पुरुष की यूज करनी है दोस्तों। ये चीजें आपको याद रखनी है। आगे देखिए दोस्तों, तीसरा नियम क्या कह रहा है, सर्वनाम व विशेषण शब्दों का लिंग, वचन, विभक्ति वही होती है जो विशेष्य की होती है। सर्वनाम और विशेषण शब्दों है, अगर सर्वनाम शब्द दिया है, अगर विशेषण शब्द दिया है, तो उनकी लिंग की बात की जाए, उनके वचन की बात की जाए, उनके विभक्ति की बात की जाए, तो वही विभक्ति, वही लिंग, वही वचन होगा जो विशेष्य की है दोस्तों, जिसकी विशेषता सर्व जो विशेषण बता रहा है या जो संज्ञा के स्थान पर हमने प्रयोग किया है उसकी जो लिंग है, उसका जो वचन है, उसकी जो विभक्ति है, वो की वो ही इन सर्वनाम और विशेषण शब्दों की होती है। चौथा नियम है, एक ही वाक्य में अनेक बार कर्ता होने पर क्रिया के वचन व पुरुष अंतिम कर्ता के अनुसार होंगे। एक वाक्य में अगर दो कर्ता आ गए, दो कर्ता आ गए, तो अब आप क्रिया कौन से के अनुसार यूज करोगे, तो जो अंतिम कर्ता है ना उसके अनुसार जो क्रिया का वचन है, क्रिया का जो पुरुष है, उसको आपको यूज करना है दोस्तों। और पांचवा नियम देखिए, फिर हम उदाहरण देखेंगे दोस्तों। संज्ञा शब्दों को प्रथम पुरुष मानकर उनके साथ क्रियाओं का प्रयोग करना चाहिए। जो संज्ञा शब्द होते हैं ना, उसको हमेशा प्रथम पुरुष का माना जाएगा। जैसे स तो ते का मानते हैं ना, उसी प्रकार प्रथम पुरुष का मानकर क्रिया को यूज करना है। अब उदाहरण में चलिए और उदाहरणों से कैसे हम करते हैं वो देखिए दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अगर आपको आज की क्लास में अनुवाद करना नहीं समझ में आता है तो नेक्स्ट एक क्लास लेकर आऊँगा प्रश्नों की, जिसके अंदर लगभग 50 प्रश्नों को आसानी के साथ कैसे आप हल कर सकते हो वो तरीका भी आपको बता दूंगा। पहला देखिए, तुम पढ़ते हो। सबसे पहले आपको जाना है कर्ता पे। यहां पे तुम पढ़ते हो के अंदर कर्ता किसका है? तुम, तुम है दोस्तों मध्यम पुरुष एक वचन, यानी त्वम मध्यम पुरुष एक वचन। पढ़ते हो मतलब वर्तमान काल की बात हो रही है, तो त्वम पटसी, पटसी वर्तमान काल, ये मध्यम पुरुष एक वचन का है, तो यहां पर तो तुम की जगह त्वम आ गया, और मध्यम पुरुष एक वचन में वर्तमान काल में पठ धातु का रूप बनाइए तो बन जाएगा पटसी। ये यूज करना आना चाहिए, इसके द्वारा आसानी से बना सकते हो। दूसरा है तुम दोनों पढ़ते हो। जब पहली बात करें तो यहाँ पे वाक्य है जो वर्तमान काल का आ रहा है, हमारे वर्तमान काल का आ रहा है। यहाँ पे देखिए तुम दोनों, मतलब ये हमारे किसका है, मध्यम पुरुष में, मध्यम पुरुष के अंदर द्विवचन का है तुम दोनों। तो तुम दोनों को हम क्या बोलते हैं, त्वम युवाम। तो तुम दोनों की जगह युवाम आ गया हमारे। अब पढ़ते हो, इसको हमें लट लकार के अनुसार चलना है, तो लट लकार के अंदर मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप होता है पटसी, पटत, पठत, पठत है। हो गया दोस्तों। अब चलते हैं तीसरे उदाहरण की ओर। तीसरा उदाहरण है हमारा, तुम लेख लिखते हो।
तुम लेख लिखते हो, करता है मध्यम पुरुष एक वचन का, लेख लिखते हो, यहां पे क्या आ रहा है? लेख। अब दोस्तों यहां पे आपको पहले एक बार है जो वाच्य पढ़ ले, वाच्य क्या होते हैं, क्योंकि वाच्य का भी यहाँ पे यूज होता है। संस्कृत में वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, जिनकी शानदार ट्रिक आपके सामने मैंने रख दी है और इतने में आपको वाच्य भी याद हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, तीन कौन कौन से होते हैं? कर्तृवाच्य, क्रमवाच्य और भाववाच्य, ये तीन प्रकार होते हैं। कर्तृवाच्य में कर्ता प्रथम प्रथमा, कर्म के अंदर द्वितीया और क्रिया के अंदर प्रथमा विभक्ति प्रयुक्त होती है। क्रिया कर्तृवाच्य में कर्ता के अनुसार लगती है दोस्तों, समझे। अब बात करते हैं कर, क्रमवाच्य की। क्रमवाच्य में कर्ता तृतीया विभक्ति का होता है, कर्म प्रथमा विभक्ति का होता है और क्रिया है जो कर्म के अनुसार लगेगी तो किसकी आ जाएगी? प्रथमा विभक्ति की आ जाएगी दोस्तों। बात करते हैं हम यहाँ पर भाववाच्य की। भाववाच्य में, भाववाच्य यानी कर्मवाच्य में से हम अगर कर्म को हटा दें तो भाववाच्य बन जाता है। यहाँ पे देखिए सेम तृतीया विभक्ति, सेम प्रथमा विभक्ति और यहाँ पे कर्म को हमने क्या कर दिया, हटा दिया, तो भाववाच्य बन जाता है। इसके अनुसार भी आपको प्रयोग करना रहता है, वाच्य के अनुसार भी आपको वाक्य मिल सकते हैं एग्जाम में। अब यहाँ पे एक चीज याद रखना, कर्म व भाववाच्य में क्रिया है ना, क्रिया, कर्म और भाववाच्य इन दोनों के अंदर क्रिया हमेशा आत्मनेपद में होगी, आपको यह जोड़कर आत्मनेपद बनाना होगा दोस्तों। अब देखते हैं तीसरे को वापस, यहां पे देखिए तुम लेख लिखते हो, इसको आप कर्तृवाच्य का वाक्य बना सकते हो ना दोस्तों। तुम लेख लिखते हो, पहली बात करें तो यहां पे जो वाक्य है वो वर्तमान काल का है, तो लिखते हो, इसका लिखते हो का क्या होगा दोस्तों? लिखते हो, लिखते हो किसके अनुसार लगेगा? कर्ता के अनुसार। कर्ता है हमारा तुम, तुम है दोस्तों, तो तुम का क्या हो जाएगा? त्वम हो जाएगा। अब यहां पे ये देखिए जो त्वम है ये मध्यम पुरुष एकवचन का है। मध्यम पुरुष एकवचन के अनुसार आप क्रिया को लिखिए, क्रिया बन जाएगी आपकी लिखसी। क्या बन जाएगी? लिखसी। अब बात आ गई लेख की, तो लेख है दोस्तों, तो क्रम के अंदर हमने क्या देखा था? द्वितीय विभक्ति आपको प्रयुक्त करनी है, तो लेख का हो जाएगा लेखम, त्वम लेखम लिखसी। समझ गए दोस्तों। अब चलते हैं चौथे उदाहरण की ओर। थोड़े स्पीड के साथ देखिए, लंबा हो रहा है वीडियो, कम समय में अधिक देना है। रमेश विद्यालय जाता है, रमेश है दोस्तों यहाँ पे विद्यालय जो जाता है, बात यहाँ पे कर रहे हैं हम वर्तमान काल की। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए रमेश, रमेश आपके आएगा, वो आएगा प्रथम पुरुष एक, एक वचन में। प्रथम पुरुष एक वचन का है दोस्तों, प्रथम पुरुष एक वचन में रमेश है बन जाएगा। अगर हम जाता है क्रिया को प्रथम पुरुष एक में एक वचन में बचन बनाएंगे तो बन जाएगा गच्छति, और विद्यालय को हम लेकर जाएंगे द्वितीय में तो विद्यालयम बन जाएगा दोस्तों। आगे देखिए विद्यालय के चारों ओर वृक्ष है। सबसे पहले विद्यालय में चलिए तो विद्यालय बन गया। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आसानी से समझिए, विद्यालय के चारों ओर, विद्यालय के चारों ओर, चारों ओर को क्या कहते हैं संस्कृत में? परीत कहते हैं। है क्या चारों ओर? वृक्ष है, वृक्षा के संति, यानी विद्यालय के चारों ओर वृक्ष है, विद्यालय प्रीत वृक्षा संति। आगे देखिए, लक्ष्मण राम का भाई है, लक्ष्मण है, लक्ष्मण है, लक्ष्मण है राम का, राम का यहां पे देखिए कौन सा कारक प्रयुक्त हो रहा है, कौन सा कारक है दोस्तों, ध्यान से समझिए। राम, लक्ष्मण राम का भाई है, तो यहां पे देखिए राम का यानी षष्ठी विभक्ति, लक्ष्मण है, राम के अंदर षष्ठी विभक्ति आएगी, रामस्य भ्राता संति, भाई को क्या कहते हैं? भ्राता संति। नेक्स्ट में चलते हैं सातवें के अंदर, सातवां है दोस्तों, धर्म पाप से बचाता है। धर्म तो धर्म है, प्रथमा एक वचन, रक्षति यानी बचाता है को क्या कहते हैं? रक्ष धातु है बचाना, तो इसका प्रथमा एक वचन में बन जाएगा दोस्तों हमारा क्या बनेगा? रक्षति। और पाप से तो पापात, किससे बचा रहा है? पाप से तो पापात। आगे चलिए, छात्र अध्यापक से पढ़ते हैं, अध्यापक से, तो सबसे पहले यह पहचानना तो हम भूल ही गए, कारक पहचानिए यहाँ पे, अध्यापक से, तो से किसके अंदर आता है दोस्तों, किस कारक के अंदर से आता है? करण कारक में। अब अध्यापक को आपको तृतीया, तृतीया विभक्ति के अनुसार बदलना है, तो सबसे पहले छात्र को बदलिए, तो छात्र छात्रा हो गया यहाँ पे दोस्तों, छात्र होगा दोस्तों, छात्र है तृतीया विभक्ति में अध्यापक से, तो तृतीया में ले जाएंगे तो अध्यापक क्या हो जाएगा, और यहां पर हो जाएगा पठंती, क्या हो जाएगा? पठंती। छात्र अध्यापक से पढ़ते हैं, एक छात्र नहीं है यहाँ पे, बहु छात्र है, तो पठंती यहाँ पे प्रयोग होगा। आगे चलिए नौ नंबर में, पिता पुत्र पर क्रोध करता है, पिता पुत्र पर, पिता पुत्र पर क्रोध करता है, तो पर किसमें यूज होता है? अधिकरण के अंदर सप्तमी विभक्ति आपके यहाँ पे प्रयोग होगी ना दोस्तों। क्रोध करता है, कर क्या रहा है? क्रोध कर रहा है, तो क्रोध करने के अंदर कौन सी धातु होगी? क्रू धातु होगी दोस्तों। अब यहां पे देखिए, सबसे पहले हम देखिए पिता, पिता के अनुसार में क्या करना है, जो क्रिया है वो यूज करनी है। तो पिता प्रथमा एक वचन का है, तो इसको प्रथमा एक वचन में बनाएंगे हम, तो बन जाएगी क्रुध्यति। अब देखिए यहाँ पे पुत्र पर, पर किस में आता है? सप्तमी में, अधिकरण में, तो सप्तमी विभक्ति हो जाएगी पुत्राय।
आगे चलते हैं दोस्तों, दस नंबर का है, वह विद्यालय की ओर जाता है, सह विद्यालयम प्रति गच्छति। अब दोस्तों वह स हो गया, विद्यालय द्वितीय विभक्ति आएगी यहाँ पे, तो विद्यालयम की ओर, की ओर को कहते हैं प्रति, जाता है गच्छति, स के अनुसार गच्छति। मेरा नाम गोपाल है, मेरा को कहते हैं मम, नाम को नाम है, गोपाल है। सिंपल है, मेरा नाम गोपाल है, मम नाम है गोपाल है। नेक्स्ट में चलते हैं बारह नंबर, बारह नंबर है दोस्तों, गुरु शिष्य से प्रश्न पूछता है, गुरु शिष्य से प्रश्न पूछता है। गुरु, गुरु है तो गुरु प्रथमा एक वचन हो गया दोस्तों, प्रथमा जो हमारे पुरुष है, प्रथम पुरुष है, एक वचन हो गया यहाँ पे, प्रथम पुरुष एक वचन, तो पूछता है, पृच्छ धातु है, पूछता है हमें, इसके अनुसार प्रथम एक वचन में पृच्छति बन जाएगा। यहाँ पे देखिए शिष्य से प्रश्न, ये क्या है आपके दोनों कर्म है, शिष्यम प्रश्नम बन जाएंगे दोस्तों द्वितीय विभक्ति में। और तेरहवां उदाहरण देखिए, गुरु को नमस्कार है, गुरु को नमस्कार है, गुरुवे नमः, गुरुवे नमः, गुरु को, को के अंदर कौन सी विभक्ति आएगी दोस्तों? द्वितीय विभक्ति, गुरुवे और नमः, नमस्कार में नमः। तो दोस्तों आज का जो अनुवाद टॉपिक का आपको वीडियो है वो एक बार कमेंट करके बता दें कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और अपने मित्रों के पास अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास करें। नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।